भाइयों, ये है 1970 के ज़माने वाली चल मेरी लूना। अब ये इलेक्ट्रिक में आ चुकी है और इसका आज करेंगे हम रिव्यू, जानेंगे इसके बारे में सारी जानकारी है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, चलाने में ये गाड़ी कैसी है और क्या ये 1970 वाली लूना को फिर से वापस ला सकती है टी वी एस एक्सेल के कंपेरिजन में। चलिए करते हैं स्टार्ट इसका रिव्यू और जानते हैं एक एक करके इसकी सारी जानकारियाँ, प्राइस क्या है, बैटरी क्या है, रेंज क्या है और भी बहुत कुछ। तो चलिए सबसे पहले अगल बगल और आजू बाजू से ही इसको पूरे अच्छी तरीके से देख लेते हैं। सो, दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्रंट से और फ्रंट में देखते हैं हमें क्या देखने को मिलता है। तो फ्रंट की बात की जाए तो फ्रंट में आपको हैलोजन हेडलैम्प देखने को मिलेगा जो कि येलो कलर का लाइट करता है और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे फाइबर का केसिंग दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा भी लगता है, पुरानी वाली लूना जैसी दिखती भी है। बगल में आपको इंडिकेटर्स देखने को मिलेंगे, इंडिकेटर्स पल्सर जैसा देखने को मिलेगा, हूबहू पल्सर का यूज किया गया है। और पीछे नीचे की तरफ आते हैं तो नीचे की तरफ हमको 16 इंचेस का टायर देखने को मिल जाता है, स्कोप बिल्स टायर देखने को मिल जाएगा और ये टायर काफ़ी अच्छा टायर दिया गया है। ग्रिपिंग एक इलेक्ट्रिक मोपेड के लिए काफ़ी अच्छा एक 16 इंचेस का टायर माना जाता है। फ्रंट में आपको Drum brake देखने को मिलेगा और बात की जब मडगार्ड की तो मडगार्ड फाइबर का देखने को मिलेगा, लेकिन काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी लगा। और यहाँ पे आपको दोनों तरफ रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट सस्पेंशन की बात की है तो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया गया है और इसको कवर करने के लिए एक फाइबर का केस दिया गया है, प्रोटेक्टर केस माना जा सकता है। जैसे हमारे मोबाइल को कवर करने के लिए कवर आ जाता है, वैसे ही इसको सस्पेंशन को कवर करने के लिए कवर दिया गया है और ये काफ़ी अच्छा है, ये धूल से बचा लेगा इसके सस्पेंशन को, जिसके कारण सस्पेंशन का लाइफ भी बढ़ जाएगा। और जैसे ही अब हम साइड में आते हैं, साइड की तरफ आएंगे तो साइड की तरफ हमें ज़्यादा कुछ तो देखने को नहीं मिलेगा। इलेक्ट्रिक मोपेड है, टी वी एस एक्सेल की जैसी ही देखने को मिलेगी। लुक आपको टी वी एस एक्सेल जैसा बहुत हद तक देखने को मिल रहा होगा, लेकिन चलिए जो भी है मैं बता देता हूँ आप लोगों को। साइड की तरफ जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे हमें एक लेग गार्ड देखने को मिल जाता है। अगर आपकी बाई चांस कभी गाड़ी गिर जाती है तो ये बचा लेगा उससे। उसके अलावा बात की जाए इधर की तरफ तो इधर आपको फाइबर का फिनिशिंग देखने को मिल जाएगा और एक कुछ आपको नट बोल्ट्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एक फुटरेस्ट देखने को मिलेगा ड्राइवर के लिए जो चलाएगा गाड़ी उसके लिए। और फ्रेम की बात की जाए तो यहाँ पे मेटल फ्रेम का यूज किया गया है, फ्रेम मेटल का यूज किया गया है, लेकिन इसके अलावा जितने भी बॉडी कंपोनेंट्स हैं वो फाइबर का यूज किया गया है और फाइबर भी काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है। मुक्का से मार रहा हूँ तब भी नहीं कुछ हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक मैट देखने को मिल जाएगा, एक रबर टाइप का मैट है जो कि ग्रिपिंग बनाएगा आपके सामान को अगर रखते हैं तो। और जैसे ही हम पीछे की तरफ आते हैं तो पीछे की तरफ हम आएंगे तो पीछे की तरफ भी आपको 16 इंचेस का टायर देखने को मिल जाएगा, स्कोप बिल्ड टायर्स दिया गया है। पीछे की तरफ भी आपको Drum brake ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक चीज़ मुझे जो काफ़ी अच्छा लगा, एक साड़ी गार्ड दे दिया गया है कंपनी की तरफ से ही। बेसिकली जितनी भी इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ आ रही हैं उनमें साड़ी गार्ड ऑफर नहीं किया जाता, एसेसरीज के रूप में आपको लगवाना पड़ता है, जिसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ते हैं। बट यहाँ पे पहले से ही ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे आपको पिलियन के फुट रेस्ट देखने को मिल जाएगा, साइड स्टैंड देखने को मिल जाएगा। और साइड स्टैंड में एक खास चीज़ है, इसमें सेंसर दिया गया है। साइड स्टैंड अगर आपका लगा रहेगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। साथ ही साथ आपको मेन स्टैंड भी देखने को मिलेगा, जो कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों से मिसिंग चल रहा था, लेकिन इस गाड़ी में दे दिया गया है, काफ़ी अच्छा लगा। एक चीज़ जो आप नोटिस कर रहे होंगे, यहाँ पे आपको ग्रीन कलर का एक फ्रेम देखने को मिल रहा है। इसमें ये जो e-Luna है, इसमें टोटल आपको फाइव कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे, बट कलर ऑप्शन में ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। जो आपको यहाँ पर ग्रीन कलर देखने को मिला है वही आपको कलर चेंज देखने को मिलेगा, इसके अलावा कोई चेंजेस आपको नहीं देखने को मिलेंगे। इस तरफ भी आपको सेम ही देखने को मिलेगा। पीछे की तरफ आते हैं तो पीछे की तरफ हमें दो इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पीछे की तरफ ग्रैब रेल देखने को मिल जाता है पिलियन के रेस्ट के लिए, बैक रेस्ट के लिए। और पीछे की तरफ एक हमको टेल लाइट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। एक पुराना वाला लुक है लेकिन अच्छा दिया गया है। इसके साथ ही आपको पीछे की तरफ एक रेड रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा, नंबर प्लेट प्रोविजन देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आपको एक मड गार्ड जैसा देखने को मिलेगा, जो कि पीछे की कीचड़ों से आपको बचाएगा। बेसिकली एक्सेल और मोपेड में थोड़ा पीछे से कीचड़ आने का डर रहता है, जो कि ये काफ़ी अच्छा किया गया है, इससे आप बच जाइएगा। अब बात करते हैं इस गाड़ी पे बैठ के कि गाड़ी पे बैठने के बाद कैसा फील देने वाली है। तो भाइयों अभी हम गाड़ी पे बैठ चुके हैं और हमारा height five eight to five nine है, जिसके मुताबिक अगर मैं बात करूं तो गाड़ी का बैठने का राइडिंग जो पोस्चर है वो काफ़ी अच्छा लगा। जो टी वी एस एक्सेल की कामयाबी की सबसे बड़ी कारण है वो है इसकी राइडिंग पोस्चर। उसको कोई भी लोग चला सकते हैं, एक बूढ़ा लोग भी चला सकता है, एक जवान लड़का भी चला सकता है, एक लेडीज़ भी चला सकती है, जिसके लिए टी वी एस एक्सेल काफ़ी पॉपुलर हो गई इंडिया में। और वैसा ही राइडिंग पोस्चर ये भी लेके आई है। एक चीज़ जो मैं और आप लोगों को बताना चाहूँगा, Kinetic ग्रीन ये पहले की कंपनी अच्छी अच्छी मानी जा रही थी, लेकिन जैसे ही इसने इलेक्ट्रिक में वापसी की, इसके बाद कि इसका काफ़ी नेगेटिव ओपिनियन देखने को मिला लोगों की तरफ से कि चाइना का प्रोडक्ट लेके यूज कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। बट ये गाड़ी ने काफ़ी मुझे इंप्रेस किया है और इस गाड़ी से मुझे थोड़ा सा भी नहीं लगता कि इसमें चाइना का प्रोडक्ट यूज किया गया है। ये made in India और मेक इन इंडिया लगती है। और जैसे ही हम स्विचेस पे आते हैं तो स्विचेस की बात की जाए तो यहाँ पे आपको लो बीम हाई बीम का स्विचेस देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको हेडलाइट को कंट्रोल करने के लिए स्विचेस देखने को मिल जाएंगे, इंडिकेटर के स्विचेस देखने को मिल जाएंगे, एक हॉर्न का स्विच देखने को मिल जाएगा। साथ ही अगर हम राइट साइड में आते हैं तो राइट साइड में थ्री मोड्स के स्विच देखने को मिल जाएंगे। मोड्स की बात की जाए तो फर्स्ट मोड में ये गाड़ी 25 टू 30 के एमपीएच का टॉप स्पीड अचीव कर लेती है, बट सेकंड में आते हैं तो सेकंड में 30 टू 40 का अचीव कर लेती है और थर्ड में ये 50 के एमपीएच का टॉप स्पीड अचीव कर लेती है। मीन्स टॉप स्पीड इसमें आपको 50 के एमपीएच का देखने को मिल जाएगा। और डिस्प्ले की बात की जाए तो एक छोटा सा डिस्प्ले दिया गया है जिसमें आपको जितने भी जरूरी फीचर रहेंगे वो मिल जाता है। टॉप स्पीड मिल जाएगा, बैटरी के बार देखने को मिल जाएंगे कितने बैटरी परसेंट आपकी चार्ज है। साथ ही आपको इंडिकेटर का कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे जो कि हमारे लिए जरूरी हो जाता है। ये है इसका फिजिकल की, ऐसा ही की देखने को मिल जाता है, कीले से स्टार्टिंग नहीं देखने को मिलेगा और की से जैसे ही स्टार्ट करते हैं गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। फ्रंट में आपको e-Luna का बैचिंग भी देखने को मिलेगा और गाड़ी काफ़ी ओवरऑल मुझे अच्छी लगी। ब्रेक पे आते हैं तो ब्रेक भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। ब्रेक में एक सेफ्टी पिन दिया गया है जो कि काफ़ी यूजफुल है। अगर आप ढलान पे रहते हैं और ढलान पे अगर सेफ्टी पिन लगा देते हैं तो आपको ब्रेक पकड़ने की टेंशन नहीं है, गाड़ी अपने आप ही गाड़ी रुक जाएगी। उसके अलावा आप जो भी करना है वो कर सकते हैं। वैसे हम यहाँ पे लेग स्पेस में आए तो लेग स्पेस में भी काफ़ी अच्छा एक जगह देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे चीनी, आलू के कट्टे, बोरे आप डाल के आराम से लेके चले जाइएगा। साथ ही यहाँ पे एक हुक देखने को मिल जाता है जो कि मेटल का है। काफ़ी हैवी हुक देखने को मिला है जिसमें आप अपने सामान वामान रख सकते हैं। बेसिकली सामान वामान रखेंगे तो आपका टंगा नहीं रहेगा। इसके बाद आपको लेग स्पेस में इसको सपोर्ट पीछे के नीचे से भी मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे कुछ लबड़ का केस दे दिया गया है जो कि ग्रिपिंग बना के रखेगा बोड़े वोड़े और कट्टे में। अब आते हैं सीट पे और इसके स्पेसिफिकेशन पे कि क्या स्पेसिफिकेशन इस गाड़ी के साथ मिलता है, सीट कैसा है। पीछे की सीट की बात करें तो पीछे का सीट आप रिमूव कर सकते हैं और रिमूव करके यहाँ पे आप कुछ भी रख के जा सकते हैं, बोरे कट्टे वट्टे कुछ भी रख के आप फेरी का काम करते हैं या कुछ भी करते हैं वो कर सकते हैं। गैस सिलेंडर का आपका डिलीवरी करने का काम है वो भी कर सकते हैं इसके साथ। साथ ही फ्रंट सीट की बात की जाए तो फ्रंट सीट को ओपन करने के लिए यहाँ पे की है और यहाँ पे लॉक सिस्टम दिया गया है जिसकी मदद से हम फ्रंट सीट को ओपन कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रंट सीट को ओपन किया जा सकता है। ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमें बैटरी देखने को मिलेगा, रिमूवेबल बैटरी है और इसे हम बाहर निकाल के इसे चार्ज भी कर सकते हैं। निकालने के लिए यहाँ पे आपको एक रेड देखने को मिलेगा जिसे अगर हम प्रेस करते हैं तो ये रिमूव हो जाएगा, जो इसका कनेक्टर है वो रिमूव हो जाएगा। उसके बाद हम इसके बैटरी को ऐसे निकाल सकते हैं, काफ़ी भारी बैटरी है। और ये बैटरी की बात की जाए तो ये है टू किलो वाट आवर का बैटरी पैक, लेकिन इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे। एक में 1.7 किलो वाट आवर का बैटरी पैक देखने को मिलेगा और टॉप एंड वेरिएंट में टू किलो वाट आवर का battery pack. 1.7 kilowatt hour battery pack की मदद से ये गाड़ी 90 किलोमीटर का रेंज क्लेम कर लेती है, बट रियल रेंज पे जैसे ही हम आएंगे 70 टू 80 का रियल रेंज हमें देखने को मिल जाएगा। जैसे आप चलाते होंगे वैसा डिपेंड करता है। और टू किलोवाट आवर बैटरी ऑप्शन की मदद से ये गाड़ी 110 किलोमीटर का रेंज प्रोवाइड कर देती है, बट रियल रेंज 90 टू 100 का देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बैटरी को रख देते हैं और बात करते हैं दूसरे चीज़ों की। एक चीज़ जो मैं आपको इसके बैटरी में बताना भूल गया था, इसके बैटरी को अगर आप अलग से चार्ज करते हैं तो इसके लिए आपको एक अलग कनेक्टर देखने को मिलेगा जिसे आप यहाँ से कनेक्ट करके चार्ज कर सकते हैं। चार्जर के साथ आपको जो चार्जर का कनेक्टर है वो दिया जाएगा और कंपनी की तरफ से एक और कनेक्टर दिया जाएगा जिसकी मदद से ये चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए बैटरी को रखते हैं। और चार्जिंग की बात की जाए तो चार्जिंग के लिए यहाँ पे पिन देखने को मिल जाएगा। टी वी एस आई क्यूब में आपने जो चार्जिंग पिन देखा होगा वैसा ही चार्जिंग पिन इसके साथ भी देखने को मिल जाता है। हूबहू है, थोड़ा सा डिफरेंस होगा, जो भी हो कंपनी वाले जानते होंगे क्या डिफरेंस है, जिसकी मदद से आप चार्ज कर सकते हैं। अब आते हैं इसके स्पेसिफिकेशन पे कि स्पेसिफिकेशन वाइज इसमें क्या कुछ होने वाला है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें 1.2 किलो वाट आवर का मोटर देखने को मिलेगा जिसे चैन के मदद से कनेक्ट किया गया है। चैन का आपको फील भी देखने को मिल जाएगा गाड़ी के साथ। जो हम गाड़ी चलाते हैं तो चैन का फील आता है तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है और काफ़ी मज़ेदार भी रहता है, तो वो आपको इसके साथ फील देखने को मिल जाएगा। और ये Kinetic e Luna 1.2 किलो वाट की मोटर की मदद से 50 के एम पी एच का टॉप स्पीड प्रोवाइड कर देती है, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता दिया था। अब जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो है इसका प्राइस। अब मैं आप लोगों को प्राइस बता देता हूँ। प्राइस की बात की है तो 1.7 किलो वाट आवर वाला बैटरी ऑप्शन जो आपको देखने को मिल जाएगा उसका प्राइस उनहत्तर हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये है, sixty nine thousand nine hundred and ninety rupees.
और जो दो किलो वाट वाला बैटरी ऑप्शन है उसका प्राइस चौहत्तर हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, मीन्स पचहत्तर हज़ार रुपये, सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपको दो किलो वाट आवर वाला बैटरी ऑप्शन के लिए देना पड़ेगा। हैदराबाद में ऑन रोड कॉस्ट की बात की जाए तो हैदराबाद में इसका on road cost eighty three thousand rupees हो जाता है, जिसका मतलब आप ले सकते हैं। और दूसरे स्टेट की बात की जाए तो दूसरे स्टेट में वेरी करता है कि आप कहाँ से डिपेंड करते हैं और कहाँ पर रहते हैं। और अगर आप इस गाड़ी को चलाना चाहते हैं तो Kinetic e-Luna के शोरूम में जाके चला सकते हैं और देख सकते हैं कैसा फील देती है। वारंटी की बात की जाए तो इसके बैटरी के साथ तीन साल का वारंटी देखने को मिल जाता है, मोटर और कंट्रोलर का दो साल का और चार्जर के लिए एक साल का वारंटी देखने को मिल जाता है। तो ये थी इस Kinetic e-Luna के रिलेटेड सारी जानकारियाँ। इस गाड़ी को मैंने चला के भी देखा, चार गाड़ी चलाने में काफ़ी मुझे इमेजिंग लगी। मैंने सोचा था कि Kinetic कंपनी की तरफ से चाइनीज प्रोडक्ट ला के लगा के असेंबल करके दे दिए होंगे, लेकिन चलाने पे पता चल रहा है कि ये मेक इन इंडिया और made in India electric गाड़ी है और काफ़ी अच्छा लगा इस गाड़ी को चला के। और आई थिंक ये गाड़ी टी वी एस एक्सएल को रिमूव भी कर सकती है क्योंकि ये इलेक्ट्रिक में है और इलेक्ट्रिक का क्रेज डे बाई डे बढ़ते जा रहा है। चलिए यहीं पर करते हैं वीडियो को समाप्त। आई होप वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो मिलते रहें। और अभी भी आपके मन में किसी प्रकार का क्वेश्चन बना हुआ है इस गाड़ी के रिलेटेड या किसी भी अदर इलेक्ट्रिक गाड़ी के रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।